जैहिन साथियो स्वागत आपका एक बार फिर से आपकी अपनी यूटूब चेनल आरेस एजुकेशन सेंटर पर साथियो बात करने वाले हैं आरपियसी सेकंड ग्रेड सिक्सक भरती के दस्तावी सत्यापन के बारे में कल अंग्रेजी विशे का प्रणाम जारी हो चुका है औ और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जूरू कर ले ताकि कॉम्पिटिशन एक्जाम से समदित हर ऑथेंटिक न्यूज आपको सबसे पहले मिल सके तो साथ यो बात करेंगे डोकुमेंट की उससे पहले मापको बता दो कि आप सिरफ आपको जो फोरम है काउंसलिंग का जिसे हम स्कूरूटिनी फोरम भी बोलते हैं वो आपको RPSC की वेबसाइट से डाउनलोड करना होगा इसके अलावा बात करेंगे डोकुमेंट की तो सबसे पहले में हम बात कर लेते हैं स्कूरूटिनी फोरम की मैंने आपको बता दिया है यह आपको RPSC की वेबसाइट से डाउनलोड करना होगा और वहां से ओफलाइन आपको यह भर के बाई हैंड आपको यह भर के साथियो अपने डिवी के समय आपको लेकर जाना है इसमें कुछ नहीं आपकी एजुकेशनल लिटेल्स आपकी पर्सनल लिटेल्स यह सब जानकारिया इस पोरम में भरी जाएंगी इसके बाद में पोस्टल ओडर सोरपे का पोस्टल ओडर आपको रास्ता जो लोग से वायुग है उनके सच्छिव के नाम से साथियो देना है इसके बाद में अगला डोकुमेंट है अपलिकेशन फोरम इस भरती के लिए आपने ज आती है सोरपे का नहीं मिलता तो आप पचास पचास रपे के दो पोस्टल ओडर भी लेकर जा सकते हैं इसके बाद में अगला जो डोकुमेंट है वो एड्मिट कार्ड जो एकजाम आप देकर आये थे वो एड्मिट कार्ड आपके पास में होना चाहिए बहुत ज्यादा अ डिग्री में कई कन डिग्री का दिक्कत आता है कि मेरी तो डिग्री आई ही नहीं तो बिल्कुर अगर नहीं आई है तो provisional degree आपके पास में कम से कम होनी चाहिए अब provisional degree को लेकर सवाल रहता है कि 6 मैंने से ज़्यादा पुरानी चलेगी क्या बिलकुल वो चलेगी लेकिन आपके पास कम से कम a degree होनी तो चाहिए इसके बाद में B-A की all year की markship and degree जो B.A. आपने complete किया है उसके आपके पास में a degree और परते केर की मारक्षिट आपके पास में होनी चाहिए अब इन educational document में अगर आपके पिताजी के नाम में आपके नाम में या फिर आपके मदर के नेम में कहीं भी correction है तो बिल्कुल उसका अफिडेविट आपको देना पड़ेगा इस चीज का खास करके ध्यान में रखेगा या फिर application फोरम में अगर आपने कोई गलती की है तो बिल्कुल उसका अफिडेविट आपको counseling के समय या यू कहें आपका जो DV होने वाला है उसके समय साथ यू आप देना पड़ेगा इसके बाद में domicile राजस्तान हो या पहार के candidate हो other state के candidate हो मुलनिवास प्रते candidate को देना है तो बिल्कुल ये आपको DV के समय लेकर जाना है जो OBC, SC, ST, MBC वो भी राजस्तान के यानि राजस्तान की इन चार स्रेणियों के जो भी करनेट है इनको अपना कास certificate देना होता है अगर आविदन की अंतिवतिती के बाद का है तो बिल्कुल आपको यहां पर एक सपत पत्तर देना होगा सपत पत्तर का format मैं आपको अपने टेलिग्राम चेनल RS Education Center पर अपलब्द करवा दूँगा तो जो भी साथी टेलिग्राम चेनल पर नहीं है टेलिग्राम चेनल जरूर जोइन कर ले इसके बाद में अगला डोकुमेंट है साथी इंकम सार्टिपेट अगर आपने application form में अपनी इंकम यहाँ पर धाईलाक से कम भरी है तो यहाँ पर आपको इंकम सार्टिपेट देना होगा अगर अपनी यह अपनी इंकम गलती से धाईलाक से कम भर दी है तो बिलकुल यहाँ पर आपको सोर पेक आप जो postal order है वो RPSC सचीव के नाम पर देना होगा उसके बाद में आपको income certificate देने की कोई जरूरत नहीं है इसके बाद में अगला document आ जाता है आपका ID proof ID proof में आधार card आ जाएगा आपका pen card आ जाएगा आपका driving license आ जाएगा आपका voter ID card आ जाएगा इनमें से आप कोई बीजिक document जो photo युक्त ID है वो DV के समय लेकर जा सकते है इसके बाद में हम बात करते हैं अगले document की तो ये साथ ही आपका आ जाता है यहाँ पर चरितर प्रमाण पत्र है जो आपने अंतिम section के उग्यता गरहन की है चाहिए वो आपकी बीजिक हो या फिर आपकी इससे आगे भी अगर आपने अमें बग्यरा कर रखा है तो बिलकुल उसके document आप यहाँ पर लगा सकते है लेकिन जो भी अंतिम section के उग्यता लगाओगे उसका चरितर प्रमाण पत्र आपके पास में होना चाहिए यह आपकी particular जो सेस्ता है वो जारी करती है अब इसको लेकर आपके मन में doubt रहता है कि मैंने तो 2017 में ही मेरी तो beard complete हो गई थी अमें complete हो गई थी उस time का मेरे पास character certificate है क्या वो चलेगा यह फिर अभी latest बना हो तो यह बिलकुल आप चाहिए 6 साल पुरा ना हो चाहिए अभी latest का हो दोनों valid रहते हैं बस आपके पास में होना चाहिए इसके बाद में दो राजपत्रीत अधिकारी कोई भी फैस्टिक्रेट के teacher से आप यह बनवा सकते हैं इसका format चलित तरफारण पत्र का यह फिर एक सर्दिस्मन केटेगरी से हैं तो बिलकुल यहां पर आपको अपनी केटेगरी यहां पर describe करनी होगी यानि उसके document आपको देने होगे जैसे बात करें वीडियो की तो वीडियो को यहां पर आपको साथ यहां पर साथ यहां पर साथ यहां पर साथ यह देना पड़ेगा और आपको मिलती है वो डिवी के समय अले कर जानी है अगर पीएज का टेगरी से हैं तो पीएज का जो लेटेश स्राटिपकेट 15 हाज का डिजिटल स्राटिपकेट वो आपके पास में होना चाहिए इसी का खास करके के ध्यान में रखें आवेदन की अंतिमतिती से पहले का वो डोकुमेंट होना चाहिए सबत पत्तर में अभी आपको डिवी के समय ओली संतान दहेज और एहववायत के सबत पत्तर देने हैं अगर आप एक मेरिट कंडेट है तो यहां पर आपको संतान समंदी घोशना पत्त देना है विवाहित को भी देना है संतान वाला विवाहित को ही देना है और एह विवाहित जो भी अन्मेरिट कंडेट है उन सब को देना है एह विवाहित परमान पत्तर जो सबत पत्तर आपका बनता है वो साथियों यहां पर देना होगा इसके अलावा बात कर लेते हैं कि अगेरा का देना है या नहीं देना तो ये सब बाकी जो भी दुमर पान बच गए सिविधात के सबत बच गए ये साथ हो आपको अभी जो आपका counseling होगा यह यू कहें जब आपकी joining होगी उस समय यहाँ पर साथी आपको देने पड़ेंगे अभी आपको डेवी के समय इनकी जरूरत नहीं पाडने वाली है विवाह पर्माण पत्र तो विवाह पर्माण पत्र नहीं होगा इसके बाद में अगर आप किसी दूसरे डिपार्टमेंट में किसी दूसरे डिपार्टमेंट में पहले से कारी रत है और अब उस जोब को छोड़कर इस जोब में आना चाहते हैं तो बिल्कुल आपको यहां पर एनोसी देनी होगी वह आप एज इगोर्मेंट आपको पता है कि एनोसी क्या होती है तो वह एनोसी आपको देनी यहाँ पर साथियों नहीं लेकर जाना है अगर इन डॉकुमेंट में कोई भी डाउट है तो बिलकुल आप टेलिग्राम चैनल आर एजुकेशन सेंटर जोइन करके मेरे मोबाइल नमबर आप राप्त कर सकते हैं और वहाँ से आप को बात कर सकते हैं आपका सोलुशन साथियो आपको अब बता दिया जाएगा तो इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें इसके साथ में चैनल को सबस्क्राइब कर ले ताकि इस भारती से सबंदित हर ऑथेंटिक नियूज आपको सबसे पहले मिल सके हैं म मिलते एगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जाहे